हेलो दोस्तों, Gudia Little Garden में आप सभी का स्वागत है। ये देखिए, मैंने ग्लास ली है, डिस्पोजल ग्लास, और इसके नीचे मैंने हॉल बनाई है क्योंकि हमारा पानी ठहरे ना। और इसमें बालू है, अगर आप बालू और मिट्टी दोनों मिलाकर भी कटिंग लगा सकते हैं। तो मैंने सिर्फ बालू ली है। और ये जो आप पौधे देख रहे हैं ना, जो कटिंग वो फ्री के हैं और कितने सुंदर इसके फूल हैं, देखिए बहुत ही प्यारे लग रहे हैं इसके कलर। हाइब्रिड वाले हैं हिबिस्कस, जो कि नर्सरी में बहुत महंगे मिलते हैं और हमें तो फ्री में मिल गई है। बगल में भाभी रहती है, उन्हीं से मैं मांगी, वो उनकी ननद के घर से लेकर आई है और उन्हें भी मुझे ये कटिंग देनी है भाभी को। तो इसमें से जितनी भी कटिंग निकलेगी, मोटी छोटी पतली निकालूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, कटर लेकर हमें सैनिटाइज़र अच्छी तरह से कर लेना है कटर में और पोंछ कर हमें कटिंग को कट करना है। तो ये देखिए, मैं इसी तरह से कट कर रही हूँ जितने भी हमारे कटिंग निकलेंगे। और हमारे कटिंग पाँच छः इंच की रहनी चाहिए, तब हमारा कटिंग बहुत अच्छे से लग जाते हैं। जितनी भी पत्तियाँ हैं सारी हटा लेना है, फूल और कलियों को भी हटा लेना है, क्योंकि अगर हम कलियों को रहने देंगे दोस्तों तो वो एनर्जी हमारे जड़ बनाने में नहीं लगा पाएंगे। तो जितनी भी कलियाँ, फूल, पत्तियाँ सारी हटा लेना है, क्योंकि उसे भी बहुत एनर्जी चाहिए जड़ को निकालने के लिए। तो देखिए ये सब मैंने रेडी कर ली है और वीडियो लंबी हो जाती है इसलिए मैं रेडी करके मिलती हूँ। तो देखिए ये सारे कटिंग रेडी कर ली, इसमें से मैं दो कटिंग लगाने वाली हूँ, दो दो, क्योंकि दो कलर के हैं एक ग्लास में। और दोस्तों कटिंग लगाने के बाद हमें हिलाना नहीं है, हिल जाने के बाद हमारा कटिंग ख़राब हो जाता है। और देखिए ये जो हमारे होते हैं ना कटिंग के नीचे जो होते हैं वो नोड एरिया होना चाहिए, जैसे पत्तियों के नीचे नोड एरिया होते हैं वो देखिए इसी तरह से। तो आपके पास अगर एलोवेरा जेल है या फिर रूटिंग हार्मोन है तो आप लगा सकते हैं, पर इसी तरह से मैं लगा लूँगी। और लग जाने के बाद अगर ये लग जाती है तो मैं आप सबके साथ वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। और लगाने के बाद देखिए इसी तरह से अच्छी तरह से दबा लेना है। और इसमें जब बालू में पानी सूख जाए तो आपको पानी डालना है और इसको आधे घंटे की धूप में रखें। आधे घंटे की धूप, मेरे पास तो उतनी जगह नहीं है तो मैं बड़े पॉट जो होते हैं ना मेरे पास, वहीं पे मैं रखने वाली हूँ। और लग जाने के बाद तो कहीं पे भी मैं लगा लूँगी और रखने का बंदोबस्त भी हो जाएगा। दोस्तों आप सबने मेरी गार्डन देखी है, छोटी है पर फिर भी मैं लगा लेती हूँ, रख लेती हूँ कहीं ना कहीं। अगर फ्री के पौधे हमें मिल रहे तो हमें नहीं छोड़ना चाहिए। और ये देखिए कटिंग लग जाने के बाद मैंने पानी दे दी, हिलाना नहीं है, बिल्कुल नहीं हिलाना है। और इसी तरह से अगर आपके पास पॉलीथीन है तो आप पॉलीथीन से ऊपर से ऐसे कवर कर सकते हैं, तो उससे भी बहुत जल्दी इसमें ग्रोथ होती है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाय।